नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं the News, आपके साथ मैं सृष्टि मिश्रा। Karnataka से एक बहुत बड़ी खबर सामने आई है। आपको बता दें, bs yediyurappa ने एक बड़ा ऐलान कर दिया है। भविष्य में BJP के साथ JDS मिलकर चुनाव लड़ने वाली इस वक्त की बड़ी खबर आप देख रहे हैं। यानी कि साफ तौर पर यहां पर BJP को फायदा मिलता हुआ, और कल भी एचडी कुमारस्वामी के बयानों से लग रहा था ऐसा कि वो Karnataka Congress पर धावा बोल रहे हैं, भविष्य में कुछ भी हो सकता है। तो देखिए, ये कुछ भी हो सकता है हकीकत में बदल चुका है। आज मंगलवार के दिन bs yediyurappa ने यह ऐलान कर दिया है कि भविष्य में JDS मिलकर BJP के साथ चुनाव लड़ने वाली है और JDS को अभी लीड कर रहे हैं HD Kumar Swamy ji.
Why this protest today, sir?
Because they have promised so many things, and in writing, Siddaramaiah and Shivakumar given letter to each and every houses. So we don't have any fresh demand. Only the promises they have given, about five immediate one, and another two is about Matantar and. Uh,
अब देखिए, कल एचडी कुमारस्वामी के एक बयान को मैं आपको सुना देती हूं।
Sir, what are your thoughts, sir? What are your thoughts on what's happened with Ajit Pawar yesterday in Maharashtra and what it means for opposition unity, sir?
No, after uh, yesterday's shocking development in Maharashtra about Ajit Pawar decision. Now in Karnataka also, I am I am fearing next Ajit Pawar who will be going to be emerging in Karnataka. For that actually we are waiting.
देखिए, कल एचडी कुमारस्वामी ने महाराष्ट्र में हुए चुनावी दंगल में, चुनावी दंगल मतलब अजीत पवार ले उड़े, पूरे के पूरे एनसीपी को ले उड़े। अभी शक्तियों का बंटवारा लगातार चल रहा है। बड़े-बड़े कद्दावर नेता अब बागी हो चुके शरद पवार से। प्रफुल्ल पटेल का सबसे बड़ा नाम है इसके अंदर, इसके साथ सुनील तटकरे, ये दो बहुत बड़े मंत्री। और आपको बता दें, जिस तरीके से विधायक भी रहे हैं, सांसद भी रहे हैं, ऐसे में जो तगड़ा झटका महाराष्ट्र में लगा उसका असर Karnataka में देखा जा रहा है। एचडी कुमारस्वामी ने इशारा दिया था, अब महाराष्ट्र के बाद Karnataka में अजीत पवार कौन होगा। आपको मैंने कल विस्तार से बताया था कि ये कहा था एचडी कुमारस्वामी ने, JDS के लीडर हैं। अब ऐसे में एचडी कुमारस्वामी का ये दावा जो था, प-, अजीत पवार Karnataka का कौन, उनका इशारा था DK shivkumar से। ऐसे में ये साफ तौर पर देखा जा रहा है कि कांग्रेस के विरोध में खुद JDS खड़ी थी। देखिए, JDS छोटा दल है लेकिन अपने आप को कॉन्फिडेंस में रखता नजर आता है। इस बार भी कहा JDS को जिस तरीके से चुनाव लड़ने का मन होगा उसी तरीके से JDS चुनाव लड़ेगी। लगातार bs yediyurappa ने भी इसको लेकर साफ कह दिया है, अब एचडी कुमारस्वामी ने साफ कह दिया है, सबसे तगड़ा झटका लोकसभा चुनाव से ठीक पहले विपक्ष को लगता हुआ, जहां पर 23 जून को विपक्षी एकता की जो बैठक हुई पटना में, बिहार की राजधानी पटना में, वो धराशायी होती दिखाई दे रही है। महाराष्ट्र में अजीत पवार ने धराशायी कर दिया, और इधर Karnataka में JDS ने इसको धराशायी कर दिया, तो यह तगड़ा झटका विपक्षी पार्टी को लगता हुआ दिखाई दे रहा है। आपको बता दें, इसका बहुत गहरा असर 2024 के चुनाव में जरूर होगा, क्योंकि 2024 में पार्टियां ये लगातार ऐलान कर रही है, दमखम भर रही है कि हम BJP के खिलाफ लड़ाई लड़ेंगे और एकजुट होंगे। एकजुटता तो छोड़िए, यहां सहमति तक नहीं बन पा रही है कि किसको बोलना क्या है। Rahul Gandhi का नेतृत्व आने से पार्टियां अलग हो गई। लालू प्रसाद यादव के एक बयान देने से घोड़ी चढ़ो हम बाराती बनेंगे, उसका पूरा असर महाराष्ट्र में दिखा, उसका असर बिहार में चला गया। विधायकों से मुलाकात कर रहे नीतीश कुमार। इसके साथ आपको बता दें, Karnataka में भी इसका असर देखने को मिल रहा है। अब Karnataka में असर इसलिए देखने को मिल रहा है क्योंकि DK shivkumar ने कह दिया कि कहीं ना कहीं मुझे जो मेरे समर्थक चाहते हैं मुख्यमंत्री बनता देख, वो मैं अवश्य पूरा करूंगा। इसके साथ Basavaraj Bommai का आवास पर जाना, मुलाकात करना। अब सुनिए, Siddaramaiah को डरपोक बताना, प्रोजेक्ट को रोक दिया, उसमें घपला था और नागरिक जब विरोध करने लगे तो डर के मारे Siddaramaiah ने उस प्रोजेक्ट को रोक दिया, मैं होता तो उस प्रोजेक्ट को आगे बढ़ाता। ये तमाम वादे हैं, जो तमाम दावे, तमाम बयान है ऐसे जो ये दिखाता है कि Karnataka में फूट तो निश्चित होने वाली है। अब सुनिए जरा Karnataka में और क्या सियासी भूचाल मचा हुआ है। देखिए, 14 जुलाई तक विधानसभा सत्र है। अब BJP ने ऐलान कर दिया है पांच चुनावी गारंटियों में जो फेल हो रही है Karnataka की Congress सरकार, उसके खिलाफ BJP हर जिले में, हर विधानसभा क्षेत्रों में इसका विरोध प्रदर्शन करेगी। ताजा अपडेट में आपको बता दूं, BJP से bs yediyurappa ने यह दावा किया है कि हम विरोध प्रदर्शन करेंगे, हम धरना देंगे, जहां पर भाजपा सूत्रों के अनुसार गारंटी के प्रभावी कार्यान्वयन की मांग को लेकर मंगलवार से यानी आज के दिन से 14 जुलाई तक विधानसभा सत्र के अंदर और बाहर एक साथ आंदोलन किया जाएगा। इस वक्त की बड़ी खबर है। आपको बता दें कि BJP ने यह भी जानकारी सामने दी कि भाजपा विधायक दल विधानसभा के अंदर प्रदर्शन करेगी। वहीं पूर्व मुख्यमंत्री bs yediyurappa, Basavaraj Bommai, डीवी सदानंद गौड़ा और भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष नलिन कुमार कतील फ्रीडम पार्क में धरना देंगे। तो देखिए, ये धरने की तैयारी तेज हो रही है और कहा जा रहा है विधानसभा सत्र Congress के झूठे वादे, Congress के खोखले वादों के कारण हंगामेदार रहेगा। मतलब देखिए, विधानसभा जो है उसके जो बहस होते हैं उसमें हंगामे की विधानसभा सत्र भेंट चढ़ जाएगा, केवल और केवल इसलिए क्योंकि पांच गारंटियों को Congress पूरे नहीं कर पा रही है। BJP लगातार Anna भाग्य योजना के कार्यान्वयन को लेकर Congress पर निशाना साध दिया। देखिए, सबसे पहले आपको बता दूं, चावल का मुद्दा गर्मा चुका है। अब Congress सरकार ने यह वादा किया है कि प्रत्येक बीपीएल धारकों को, पहले तो यह वादा किया था कि हर एक गरीब परिवारों को वो अनाज फ्री देंगे, 10 किलो चावल मुफ्त देंगे। अब चावल है नहीं, स्टॉक है नहीं, एफसीआई ने मना कर दिया।
केंद्र सरकार से झटका लगने के बाद Karnataka Congress इधर उधर को जा रही थी। कभी छत्तीसगढ़ से चावल तो छत्तीसगढ़ का चावल इनको महंगा लगा, तेलंगाना से झटका लगा, तेलंगाना ने चावल देने से अभी सहमति नहीं जताई। अब कहा जा रहा है कि बीपीएल धारकों के अकाउंट में Karnataka Congress चौंतीस रुपए प्रति किलो चावल की दर से पैसों को भेजेगी। इस पर भी BJP ने हंगामा किया और कहा कि आपने जब चावल मुफ्त देने की बात की थी तो अब ये अकाउंट में जो पैसे दिए जा रहे हैं इस पर कहीं ना कहीं ये फर्जीवाड़ा है। अब मैं आपको बता दूं, चावल के मुद्दे पर, इसके साथ गृह लक्ष्मी योजना पर, इसके साथ जो महंगाई हुई है Karnataka के अंदर, नंदिनी दूध के दामों को बढ़ाया गया, इस पर congress party को जबरदस्त घेराव कर रही है भारतीय जनता पार्टी जो अभी विपक्ष में है, और यही हंगामा देखा जा रहा है। इसके साथ ही आपको बता दें, Siddaramaiah सरकार योजना के लिए 1 जुलाई की समय सीमा से चूक गए हैं। मतलब 1 जुलाई को कांग्रेस सरकार ने वादा किया था कि आपको पैसे मिलेंगे, आपको चावल मिलेंगे और जो जो हमने चुनावी वादे पूरे किए वो वो पूरा होगा, लेकिन ये पूरे वादे धराशायी दिखा दे रहे हैं। आपको बता दें, कहा जा रहा है कि अब कहीं ना कहीं केंद्र सरकार धीरे धीरे करके जनता की नजरों में आ रही है, जहां पर ना बस में फ्री सुविधा, फ्री टिकट देने की बात की, उसमें भी घेराव किया जनता ने। इसके साथ गृह लक्ष्मी योजना भी धराशायी हुई। इसके साथ चावल की योजना जो सबसे ज्यादा जनता इंतजार कर रही थी, Karnataka का हर एक गरीब तबका इंतजार कर रहा था, अब सड़कों पर Karnataka Congress के खिलाफ धरना प्रदर्शन को बेकाबू हो चुका है। और ये दिखाता है कि कहीं ना कहीं केंद्र सरकार के झटका देने के बाद Karnataka Congress खाली हो चुकी है, फंड नहीं है इनके पास, और फंड ना होने की वजह से Karnataka Congress जबरदस्त घिरी हुई है, विरोध का सामना कर रही है। आपको बता दें कि अब BJP लगातार हंगामा कर रही है और bs yediyurappa ने भी कह दिया कि कांग्रेस ने कई वादे पूरे नहीं किए, हम सिर्फ ये चाहते हैं कि जो उन्होंने वादे किए थे वो वो पूरे करें। कुमार स्वामी जो भी कह रहे हैं वो सच है, उनके बयान का मैं समर्थन करता हूं। तो देखिए, बयानों का समर्थन होने लगा है, कुमार स्वामी की से मिली भगत हो चुकी है, BJP JDS एक हो चुकी है, JDS को भी वहां महत्वपूर्ण दल समझा जाता है, JDS बहुत पुराना दल है। इसके साथ मैं आपको बता दूं, JDS से मजबूती मिलेगी BJP को कांग्रेस से चुनाव लड़ने में, क्योंकि वहां पर कांग्रेस लगातार इस बार जो बहुमत से आई थी, कांग्रेस को ऐसा लग रहा था कि Karnataka फतह करने के बाद हर राज्य को फतह कर लिया जाएगा, लेकिन अब कहा जा रहा है कि 24 लोकसभा चुनाव से पहले JDS की ताकत से BJP और ताकतवर हो जाएगी और यही कारण है कि यहां विपक्ष को तगड़ा झटका लगता हुआ दिखाई दे रहा है। और इधर आज 4 जुलाई से लेकर 10 दिनों तक विधानसभा सत्र में अंदर और बाहर लगातार धरना प्रदर्शन भारतीय जनता पार्टी का Karnataka Congress के 5 खोखले वादों के कारण होने वाला है। तो देखिए आगे क्या होगा, पल पल का अपडेट मैं आपसे और जुड़ी हुई देती रहूंगी, लेकिन फिलहाल आप बताइए JDS ने जो ऐलान किया है इसको आप किस तरीके से देख रहे हैं। bs yediyurappa ने कह दिया कि अब JDS और भारतीय जनता पार्टी साथ मिलकर Karnataka में चुनाव लड़ने वाली है। तो नजर बनाए रखिए। बहुत शुक्रिया आपका The News से जुड़ने के लिए।